हेलो बच्चों, आज हम आए हैं Physics चैप्टर थर्ड लेकर, जिसका नाम है current. ठीक है, तो आज हम बात करेंगे current चैप्टर की, जो कि है Physics class 12th का थर्ड चैप्टर। तो हम बेसिक से बात करेंगे current की। current क्या है, Drift Velocity क्या है, mobility क्या है, Drift Velocity को कैसे डिराइव करते हैं, क्या फॉर्मूला है, कैसे न्यूमेरिकल्स करेंगे, बेसिक्स बातें बिल्कुल स्टार्ट करते हैं। Current ELECTRICITY, चैप्टर का नाम है current electricity. Current electricity, electricity को सब जानते होंगे, बिजली। ठीक है, तो current क्या होता है, current के बारे में भी सब लोगों को पता होगा कि current क्या होता है। current की डेफिनेशन होती है sir, rate of flow of charge, rate of flow of charge, इसको बोलते हैं current. तो current का फॉर्मूला क्या होता है? current का फॉर्मूला होता है कितना चार्ज फ्लो हुआ डिवाइडेड बाय कितने टाइम में, यही तो होता है, यही तो होता है। अगर हम बोलूं एवरेज current, इंस्टेंटेनियस current निकाल लो ना, ये एवरेज हो जाएगा। इंस्टेंटेनियस current निकालने के लिए मैं क्या करूंगा, छोटा सा current छोटे से टाइम के लिए अगर जाएगा तो वो हो जाएगा क्या, इंस्टेंटेनियस current. ठीक है, जैसे एवरेज स्पीड एवरेज वेलोसिटी करते थे प्लस टू में, प्लस वन में, समझ रहे हो। यूनिट भी पता होगी current की क्या है, एम्पियर, एम्पियर। तो अगर मैं ऐसा बोलूं, अच्छा अच्छा इसको मैं अगर ऐसा लिख दूं, E I is equal to D Q by D T, अच्छा ऐसा लिख दें, छोटा बड़ा क्यू कुछ भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, मैं क्या करता हूँ, अगर दोनों की इंटीग्रेशन कर दूं, दोनों साइड इंटीग्रेशन कर दूं, क्या होगा, आई को इधर ले जाते हैं, लो I D T is equal to D Q. ऐसा कर सकता हूँ क्या? कर सकता हूँ सर, बिल्कुल कर सकता हूँ। ठीक है, क्यू की इंटीग्रेशन क्या होगी, डी क्यू की, ये होगी क्यू, छोटा बड़ा जैसे मर्जी कर लो यार, कोई दिक्कत नहीं है। आई कांस्टेंट बाहर निकल जाएगा, टी की इंटीग्रेशन टी, क्या निकल कर आया, Q is equal to I into T, ये फॉर्मूला याद रखेंगे, या I is equal to delta के हुआ इधर चला जाएगा, एक ही तो बात है। Q is equal to I into T, Q क्या होता है, आई इंटू टी। ठीक है, पक्का, चलें आगे। अच्छा, अगर मैं पूछूं current कैसी क्वांटिटी है, स्केलर या वेक्टर? current क्या है, स्केलर है या वेक्टर है? Current is a scalar quantity. अब कई बच्चे बोलेंगे कि सर current के पास तो डायरेक्शन होती है, बिल्कुल, कई बच्चे बोलेंगे कि सर current के पास तो डायरेक्शन होती है, तो मैं बोलूंगा कि current के पास डायरेक्शन तो होती है, बट current जो बाकी वेक्टर क्वांटिटीज के रूल है ना, उनको फॉलो नहीं करता।
current क्या करता है, वेक्टर प्रोडक्ट को फॉलो करना चाहिए था current को, वेक्टर इनटू ना वेक्टर वाला, वेक्टर क्वांटिटीज के और भी तो रूल है ना यार, सिर्फ डायरेक्शन वाला थोड़ी है, उनको फॉलो नहीं करता। तो हम इसको वेक्टर क्वांटिटी नहीं मानते, मतलब current को मल्टीप्लाई करोगे तो डायरेक्ट कर देते हो यार, कोई दिक्कत है current को मल्टीप्लाई करते हुए? कोई भी नहीं, वेक्टर की तरह करते हो नहीं, डायरेक्टली मल्टीप्लाई कर देते हैं हम। हम वेक्टर प्रोडक्ट थोड़ी करते हैं current का, हम तो नॉर्मल प्रोडक्ट करते हैं। हाँ मैं मानता हूं इसके पास डायरेक्शन भी है, मैग्नीट्यूड भी है, बट ये वेक्टर क्वांटिटी नहीं है, ये एक, ये एक क्या है सर, फिर डायरेक्ट डायरेक्शन है, मैग्नीट्यूड है, तो ये स्केलर कैसे हुई? क्योंकि ये स्केलर की तरह ही मल्टीप्लाई या ऐड माइनस जो भी है कर सकते हैं। एक्चुअली में तो, एक्चुअली में तो आप पढ़ोगे कि current ना एक टेंसर क्वांटिटी है, current is a tensor quantity, tensor, tensor quantity. But आपके सिलेबस में नहीं है, आपके सिलेबस में यही पढ़ते हो कि current एक स्केलर है, तो ये याद रखें कि current एक स्केलर। टेंसर क्वांटिटी वो होती है कि जो होती तो वेक्टर है, मैग्नीट्यूड डायरेक्शन हो, बिहेव स्केलर की तरह करे बस, तो उसको टेंसर नई नई तरह की क्वांटिटी है। अभी आगे पढ़ोगे, अभी के लिए कुछ नहीं है, टेंसर क्वांटिटी को भूल जाओ। अभी ये याद रखो कि current सिर्फ एक स्केलर क्वांटिटी ही है, ओके। हालांकि इसके पास मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों है, फिर भी हम इसको स्केलर मानेंगे, बात खत्म, ठीक है। चलें आगे, चलो सर अगला टॉपिक है Drift Velocity. अगला टॉपिक है drift velocity. Drift velocity, drift velocity को डिनोट करते हैं वी डी, वी डी से। इसको ना, अच्छा Drift Velocity को एक और बोलते हैं, इसको बोलते हैं electron gas model, electron gas model. अच्छा, Drift Velocity को समझने के लिए एक बात समझे, क्या करते हैं हम, क्या करते हैं हम ना एक कंडक्टर लेते हैं, हम क्या करते हैं एक कंडक्टर ले लेते हैं, हम एक कंडक्टर लेते हैं, कोई भी कंडक्टर ले लो, कोई भी एक नॉर्मल कंडक्टर। मैंने जैसे एक रॉड उठा ली तो ये एक कंडक्टर है, ठीक है। और कंडक्टर के बाहर, कंडक्टर के बाहर देखो इसमें current नहीं है, है ना, मैं बोलूँगा current नहीं मैंने इसको कहीं से दिया, एक नॉर्मल कंडक्टर है, लोहे की रॉड उठा ली, तो मैंने इसके बाहर से एक इलेक्ट्रिक फील्ड पास कर दी। मैंने एक कंडक्टर लिया और उसके बाहर से एक इलेक्ट्रिक फील्ड पास कर दी, उसके बाहर एक इलेक्ट्रिक फील्ड बना दी, ठीक है, उसके बाहर उसको एक इलेक्ट्रिक फील्ड में रख दिया, ऐसा बोल दो, उसके बाहर से इलेक्ट्रिक फील्ड पास कर दी, जैसा मर्जी बोल लो, मैंने उसके बाहर एक इलेक्ट्रिक फील्ड बना दी, उसकी डायरेक्शन है ये, उसकी डायरेक्शन है ये। अच्छा, इलेक्ट्रिक फील्ड पास होने से क्या होगा, क्या इस कंडक्टर के पास इलेक्ट्रॉन्स होंगे? होंगे, हाँ सर बहुत सारे होंगे, क्योंकि ये कंडक्टर है, कंडक्टर के पास तो भरमार होती है इलेक्ट्रॉन्स की, इसके पास तो दुनिया भर के फ्री इलेक्ट्रॉन्स पड़े होंगे, फ्री इलेक्ट्रॉन्स पड़े होंगे इसमें। अच्छा, फ्री इलेक्ट्रॉन्स क्या कंडक्टर में पड़े पड़े मूव कर रहे होंगे? हाँ, फ्री इलेक्ट्रॉन्स तो मूव करते रहते हैं हमेशा, ठीक है। और मैं पूछूं current कैसे चलता है, current का क्या मतलब है? current का मतलब है जब इलेक्ट्रॉन्स की मूवमेंट होती है, तो इसमें भी तो इलेक्ट्रॉन्स की मूवमेंट हो रही है, तो क्या इसको रॉड को अगर आप हाथ लगाओ, किसी भी मेटल को आपके सामने पड़ा है उसको हाथ लगाओ, क्या उसमें से current लगता है? नहीं लगता। क्यों नहीं लगता? मान लो ये मेटल है ना, ये देखो मैंने इसको हाथ लगाया, क्या current लगा? अब बोलोगे सर इसको current दिया ही नहीं गया। current देने का क्या मतलब है? हम उसके इलेक्ट्रॉन्स, current का क्या मतलब होता है? current कब फ्लो करता है? जब इलेक्ट्रॉन्स मूव करते हैं। ये मेटल है, इसमें बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो इलेक्ट्रॉन्स तो मूव कर रहे होंगे, इलेक्ट्रॉन्स तो अभी भी मूव कर रहे होंगे ना, या नहीं मूव कर रहे होंगे? मूव कर रहे हैं, तो अब current क्यों नहीं लगा? सर कम मूव कर रहे हैं। कम नहीं मूव करते, बड़ी तेज भागते हैं, बहुत ज़्यादा तेज वेलोसिटी से भागते हैं। जैसे मैं बोलूँ अप्रॉक्सीमेटली टेन रेज टू फाइव या ten raise to power six metre per second, अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स पड़े हैं वो इस वेलोसिटी से भाग रहे हैं। ये थोड़ी थोड़ी है, कम है क्या वेलोसिटी है? नहीं है कम। तो फिर भी मुझे नॉर्मल कंडक्टर को टच करने से current क्यों नहीं लगता? हाँ, इलेक्ट्रॉन्स की मूवमेंट ही current देती है, तो इलेक्ट्रॉन्स तो कंडक्टर में मूव करते रहते हैं, बट उसको टच करने से current नहीं लगता, पक्का ना? हाँ, नहीं लगता। तो ऐसा क्या हो जाता है जब उसको मैं कोई current दे देता हूँ, इलेक्ट्रिसिटी देता हूँ, इलेक्ट्रिकल current उसमें डाल देता हूँ, नया current तो है उसमें, वो क्या करता है इलेक्ट्रॉन्स को? देखो समझो, समझो इस बात को कि जब मैं इसके ऊपर से इलेक्ट्रिक फील्ड पास आउट करूंगा, इसके बाहर से इलेक्ट्रिक फील्ड पास आउट करूंगा, तो ये जो कंडक्टर है ना, ये पोलराइज हो जाएगा। पोलराइज कैसे हो जाएगा? कैसे हो जाएगा? ये क्या करेगा, ये अपना चार्ज एक्यूमुलेट कर देगा, इसमें चार्ज एक्यूमुलेट हो जाएगा, चार्ज एक्यूमुलेशन होगी, यानी कि एक्यूमुलेशन होगी, चार्ज एक्यूमुलेशन। मतलब क्या हुआ? मतलब ये हुआ कि चार्ज ना इसका सारा, देखो नेगेटिव चार्ज सारा इधर आ जाएगा और पॉजिटिव चार्ज इसमें इधर आ जाएगा। क्या हुआ? पोलराइजेशन बोलो आप, चार्ज की एक्यूमुलेशन बोलो, ठीक है। आपने पढ़ा होगा कि इलेक्ट्रिक फील्ड किधर से किधर जाती है, पॉजिटिव टू नेगेटिव चलती है, तो इसलिए इधर नेगेटिव आ गया, इधर पॉजिटिव आ गया, सही है। नेगेटिव पॉजिटिव आने से क्या हुआ, सारा नेगेटिव चार्ज इधर चला गया, सारा पॉजिटिव चार्ज इधर हो गया। अब इसके कारण क्या हुआ, इस नेगेटिव पॉजिटिव चार्ज के कारण क्या हुआ, ये नेगेटिव टर्मिनल बन गया, ये पॉजिटिव टर्मिनल बन गया। एक तरह से समझो सारा नेगेटिव चार्ज उधर चला गया, सारा पॉजिटिव चार्ज इधर आ गया, तो नेगेटिव पॉजिटिव हो गया ना, ठीक है, समझ में आया। अच्छा, ये नेगेटिव पॉजिटिव होने से क्या हुआ, इससे क्या होगा, इससे एक और काम होगा, इससे कंडक्टर के अंदर, कंडक्टर के अंदर एक और इलेक्ट्रिक फील्ड इंड्यूस होगी।
इसको मैं इनसाइड बोल लेता हूं, जो नेगेटिव से पॉजिटिव भागेगी। देखो इसकी डायरेक्शन ये होगी, ये चार्ज एक्यूमुलेशन के कारण इसके अंदर एक और नेगेटिव, एक और इलेक्ट्रिक फील्ड इंड्यूस होगी जो नेगेटिव से पॉजिटिव वाले की, वो पॉजिटिव से नेगेटिव भाग रही थी। तो क्या होगा, ये वाली इलेक्ट्रिक फील्ड इस वाली इलेक्ट्रिक फील्ड को कैंसिल कर देगी, ये वाली इलेक्ट्रिक फील्ड इस वाली इलेक्ट्रिक फील्ड को कैंसिल कर देगी। ये इक्वल एंड ऑपोजिट है तो ये दोनों कैंसिल हो जाएंगी। इसका मतलब कोई भी इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं हुई इसमें पैदा, समझ रहे हो। हमने पढ़ा भी था पिछले साल, याद होगा आपको, हमने पढ़ा था कि E net inside conductor, net electric field inside a conductor is always zero. याद होगा कैसे होती है ये, ये कंसेप्ट है। बाहर इलेक्ट्रिक फील्ड है, अंदर उसके इक्वल एंड ऑपोजिट एक और इलेक्ट्रिक फील्ड बन जाती है जिसके कारण ई नेट जीरो हो जाती है किसी भी कंडक्टर के अंदर, कोई भी कंडक्टर। इसलिए उसको हाथ लगाने से हमें current नहीं लगता। यार current तब होगा, अगर current होगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड पैदा होगी। अभी current नहीं लग रहा, इलेक्ट्रिक फील्ड ही नहीं है तो current कहां से आएगा, समझ रहे हो। तो एक कंडक्टर के अंदर ई नेट हमेशा जीरो होती, पढ़ रखा है आप लोगों ने, कैसे होता है वो समझो, क्लियर है, इतनी बात समझ आई। एक बाहर इलेक्ट्रिक फील्ड, उसके लिए मैंने अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड एक पैदा हुई जो बाहर वाली को कैंसिल कर देगी। इसका मतलब क्या है, कंडक्टर में ई नेट हमेशा जीरो। ओके ओके। अच्छा भाई एक बात बताओ, क्या ई नेट जीरो होने से, क्या ई नेट जीरो होने से इलेक्ट्रॉन्स की मूवमेंट बंद हो गई? क्या इलेक्ट्रॉन्स अभी भी मूव कर रहे हैं इसके अंदर? क्या इलेक्ट्रॉन्स अभी भी इस कंडक्टर के अंदर मूव कर रहे हैं? हाँ, चार्ज इलेक्ट्रिक फील्ड कैंसिल हो गई, क्या इलेक्ट्रॉन्स अभी मूव कर रहे हैं? बिल्कुल मूव कर रहे हैं, इलेक्ट्रॉन्स तो अभी भी मूव कर रहे होंगे। और इलेक्ट्रॉन्स की मूवमेंट की वेलोसिटी होगी वो भी बड़ी ज्यादा होगी, ये लिखवाई है तुम्हें, हाँ, इसको बोलते हैं थर्मल वेलोसिटी। इसको क्या बोलते हैं? Thermal velocity. Thermal velocity का क्योंकि टेम्परेचर डिफरेंस है कंडक्टर का और बाहर का, इस टेम्परेचर डिफरेंस के कारण इलेक्ट्रॉन्स के पास बहुत ज्यादा वेलोसिटी होती है, इसको थर्मल वेलोसिटी बोला जाता है। हमने Drift Velocity पढ़नी, उस पर भी आएंगे अभी, ठीक है, पक्का समझ आ रही इतनी बात? ठीक है। तो अब क्या होगा, अब क्या होगा, देखो ये सारे इलेक्ट्रॉन भाग रहे हैं, क्या एक ही डायरेक्शन में भाग रहे हैं? देखो इधर उधर भाग रहे हैं, कोई इधर भागेगा, कोई उधर भागेगा। इधर उधर भागने से क्या होगा, जो इन इलेक्ट्रॉन्स की, ये सारे के सारे electrons, N number of electrons हैं जो, उनकी एवरेज स्पीड है जो एवरेज स्पीड वो जीरो हो जाएगी। कट कटाकर उनकी एवरेज स्पीड जीरो मान ली जाए, क्योंकि सब अलग अलग डायरेक्शन में भागने की कोशिश करते हैं, एवरेज स्पीड जीरो हो जाएगी उनकी एवरेज। सारे पूरे के पूरे टोटल इलेक्ट्रॉन्स की बात कर रहा हूं मैं, टोटल इलेक्ट्रॉन्स की, सारे इलेक्ट्रॉन्स की अगर एवरेज स्पीड देखूं तो जीरो हो जाती है। तो क्या हो जाती है? जीरो हो जाती है। ठीक है, समझ में आया?
अगर ये एवरेज स्पीड जीरो नहीं होगी, अगर एवरेज स्पीड जीरो नहीं होगी तो आपको कंडक्टर को हाथ लगाने से current लगेगा और वो किसी इलेक्ट्रिकल सोर्स के कनेक्ट नहीं भी है तो भी current लगेगा। ऐसा होता थोड़ी है। क्यों? क्योंकि उनकी एवरेज स्पीड जीरो हो चुकी है। किसकी? टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स की एवरेज स्पीड अभी क्या है? जीरो है, पक्का। अच्छा, अगर हम एक और काम करें, अगर मैं एक काम करता हूं कि अब इस कंडक्टर के साथ ना एक बैटरी कनेक्ट कर देता हूं। अब मैंने क्या किया, इस कंडक्टर के साथ एक बैटरी कनेक्ट कर दी, मैंने इस कंडक्टर के साथ एक बैटरी कनेक्ट कर दी, ऐसे एक बैटरी कनेक्ट कर दी। अब क्या होगा, देखो ये बैटरी का क्या है, नेगेटिव टर्मिनल, ये पॉजिटिव टर्मिनल, समझ में आ रहा है? अब क्या होगा, बैटरी कनेक्ट करने से क्या होगा, जो ई नेट है अब इसका, अब जो इसका ई नेट है कंडक्टर के इनसाइड, वो अब जीरो नहीं है। देखो जब जीरो था तो current नहीं लग रहा था, ई नेट जीरो था तो इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं थी तो current नहीं होगा, current नहीं होगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं होगी, दोनों एक दूसरे के प्रोपोर्शनल, समझ रहे हो ना। तो अब ई नेट जीरो नहीं, यानी कि अब इलेक्ट्रिक फील्ड है, इलेक्ट्रिक फील्ड है तो कहीं ना कहीं current होगा, तभी तो इलेक्ट्रिक फील्ड बनी होगी, तभी तभी ना तभी तो इलेक्ट्रिक फील्ड बनी होगी। अब current किधर भागना शुरू करेगा, देखो इलेक्ट्रिक फील्ड इधर, current भागेगा ऑपोजिट में, नेगेटिव टू पॉजिटिव, सही है, पक्का समझ में आ रहा है। अच्छा एक और काम होगा, अब क्योंकि अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड इंड्यूस हो चुकी है, अंदर वाली इलेक्ट्रिक फील्ड है जो अंदर ई इनसाइड एक इलेक्ट्रिक फील्ड और वो जीरो नहीं है। अब अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड है तो इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण कुछ फोर्स पैदा होगा, याद होगा तुम्हें, अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड हुई है तो इलेक्ट्रिक फोर्स, इलेक्ट्रिक फील्ड जो अंदर वाली है, जो इनसाइड वाली है, वो कुछ फोर्स बनाएगी, कुछ फोर्स पैदा करेगी, है ना। इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण हमने पढ़ा था कि फोर्स होता है, अभी सेकंड पता नहीं फर्स्ट चैप्टर में पढ़ा है तुमने, इलेक्ट्रिक फील्ड का पूरा कंसेप्ट समझा है। तो एक फोर्स होता है इलेक्ट्रिक फील्ड का, वो फोर्स क्या होता है, क्यू इंटू ई। क्यू के अंदर कौन सा चार्ज है, जो चार्ज फोर्स पैदा कर रहा है, और ई उसके ऊपर जो इलेक्ट्रिक फील्ड है, सही है। और अच्छा क्यू इंटू ई आपने पढ़ा था, ये तो तब होता है कि जब current और इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन सेम होती है। जब current और इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन सेम होती है तो फोर्स होता है F is equal to Q E. अगर डायरेक्शन ऑपोजिट हो तो फोर्स लगता है माइनस क्यू ई, याद होगा। अभी क्या है, इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन और current की डायरेक्शन क्या है, ऑपोजिट है, ऑपोजिट है ना। अच्छा ऑपोजिट है, अच्छा सेम बना दी, लो। current और इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन क्या है, ऑपोजिट है। current और इलेक्ट्रिक फील्ड की, इलेक्ट्रिक फील्ड इधर, current इधर, सही है, ऑपोजिट है। ऑपोजिट होने से क्या होगा, ये वाला फोर्स लगेगा क्यू इंटू ई। ये फोर्स किसके बराबर होगा, ये फोर्स किसके, देखो अभी चार्ज क्या है इसके पास, चार्ज है इसके पास ई, एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज ई, वही तो हुआ ना चार्ज। ई क्या है, ई इलेक्ट्रिक फील्ड कौन सी है इसके पास, इलेक्ट्रिक फील्ड कौन सी इसके पास, कौन सी इंड्यूस हो रही है, ये वाली इलेक्ट्रिक फील्ड, ये वाली इलेक्ट्रिक फील्ड, सही है।
समझ आया? ये इलेक्ट्रिक फील्ड है ना, ई चार्ज और ई तो इलेक्ट्रिक फील्ड है, पक्का ना? ठीक है जी। अगर मैं आगे चलूं, अगर मैं आगे, और ये ऑपोजिट है और ये ऑपोजिट है तो साइन आएगा माइनस का। इतनी बात समझ में आई? चलें आगे। अच्छा अब याद, अब एक बात समझो कि ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं ये भाग रहे होंगे, कुछ स्पीड होगी, स्पीड चेंज हो रही होगी, मैं बोलता हूँ एक्चुअल में देखो होता नहीं है ऐसा कि उसकी स्पीड चेंज हो, उनके पास एक्सेलरेशन हो, हमें लगता है, उसकी बात भी करेंगे, अभी समझो। देखो एफ क्या होता है, एम इंटू ए के इक्वल। एम क्या है, एक इलेक्ट्रॉन का मास, ए उसकी एक्सेलरेशन। तो एफ ए एक्सेलरेशन क्या होगी, F upon M, F upon M, mass of electrons, F force on electrons. F क्या आया, ये आया, हमें यहाँ रख दो E E upon M. Acceleration क्या आया, ई ई अपॉन एम। तो मुझे लगेगा कि ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं ये इस वाले एक्सेलरेशन से चल रहे हैं, पक्का समझ रहे हो? मुझे माइनस से कोई लेना देना नहीं है, बाद में देखेंगे, यानी रिटार्डेशन होगी, मान लो कुछ भी होगा, अभी के लिए मान के चलो कि E E by M acceleration आई, समझ रहे हो? तो हमें लग रहा है कि ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं इस एक्सेलरेशन से चल रहे हैं, बट एक्चुअली में होता नहीं है ऐसा। क्यों होगा? क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स है, भाग रहे हैं यार, दुनिया भर के फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं, इधर कोई इलेक्ट्रॉन जाने लगा तो इधर इलेक्ट्रॉन, तो उसके बजा टन, इधर बजा इधर गया, इधर बजा इधर, इधर भागा इधर, हर जगह इलेक्ट्रॉन्स इलेक्ट्रॉन्स पड़े हैं। तो बहुत तेज भागेगा तो उसके साथ टकराएगा तो, तो उसकी स्पीड कम होगी, फिर इधर जाके टकराएगा और कम होगी, इधर जाके टकराएगा और कम, उसकी स्पीड कम होती रहेगी। हमें लग रहा है उसके पास एक्सेलरेशन आ रही है, बट उसके पास एक्सेलरेशन नहीं है, उसकी स्पीड धीरे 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 टकराने के कारण कम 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 होती जाएगी और उसके पास कोई भी एक्सेलरेशन नहीं होगी। और उसकी वेलोसिटी जो पहले ये थी कम होती जा रही, उसकी वेलोसिटी थी पहले ये, अब ये बार बार कर्नल से टकराने से ये जो इलेक्ट्रॉन्स पड़े अंदर, क्या होगा, इसकी स्पीड बिल्कुल कम हो जाएगी और वो वेलोसिटी जो वो अटेन करेगा, जो वो वेलोसिटी अटेन करेगा उसको बोलते हैं Drift Velocity. जो वेलोसिटी होगी ये, ये कांस्टेंट वेलोसिटी होती है। ये क्या होती है, कांस्टेंट वेलोसिटी। अब ये कांस्टेंटली इसी वेलोसिटी से चलता रहेगा। नॉन कांस्टेंट वेलोसिटी या वेरिएबल वेलोसिटी नहीं होगी इलेक्ट्रॉन। समझ में आया इतना बड़ा कंसेप्ट क्या है इतनी ज्यादा बातें करने के बाद, कि ये जो वेलोसिटी इधर उधर टकराने के बाद चार्ज इंड्यूस हुआ, इलेक्ट्रिक फील्ड आई, इलेक्ट्रिक फील्ड का अंदर फोर्स लगा, उस फोर्स का अंदर एक्सेलरेशन होनी चाहिए थी, एक्चुअली में होती नहीं। क्यों कम हुई? क्योंकि इतने सारे इलेक्ट्रॉन्स के साथ टकरा रहा है, वेलोसिटी कम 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 होती होती है, कांस्टेंट वेलोसिटी आ जाती है, बहुत कम बहुत कम। ये ये होती है जो, ये जो आपकी Drift Velocity है, ये होती है ये होती है approximately ten raise to minus four metre per second. देखो यहां से वेलोसिटी यहां तक पहुंच गई और ये कांस्टेंट हो जाएगी, बहुत धीरे चलेंगे फिर इलेक्ट्रॉन्स बहुत धीरे हो जाएंगे और कांस्टेंट वेलोसिटी पे चलेंगे। हमें लगेगा उनके पास एक्सेलरेशन है, बट है नहीं, बट है नहीं, ये है Drift Velocity, क्योंकि कर्नल से टकराने से उनकी वेलोसिटी कम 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 होती होती है, कांस्टेंट वेलोसिटी गेन कर लेगी। इतना सारा फंडा समझ के बाद, समझने के बाद समझ में आया होगा, तो वो होती है Drift Velocity. ठीक है जी, चलें आगे, आगे चलते हैं। ये जो Drift Velocity है इसका फॉर्मूला डिराइव करेंगे, क्या होती है Drift Velocity का फॉर्मूला, डेरिवेशन क्या है, समझो, समझ में आएगा। ठीक है, कि मान लो जो इतने सारे एक कंडक्टर है उसके अंदर इतने सारे इलेक्ट्रॉन्स पड़े हैं, तो उसकी Drift Velocity कितनी होगी यार, इलेक्ट्रॉन्स की Drift Velocity कितनी हो जाएगी एक कंडक्टर में, उसका एक फॉर्मूला है, उसका एक फॉर्मूला है, वो क्या है, वो है ये वी डी। वी डी क्या थी, Drift Velocity. Drift Velocity का फॉर्मूला है minus E E upon M into tau average. Books में टाउ अकेला भी लिखा हुआ होगा, हम एवरेज की बात करेंगे, एक ही बात है, समझो क्या ये कुछ नहीं है। ठीक है, ई तो पता है charge of electron, E magnetic field, M mass of electron, tau average. अब ये टाउ एवरेज क्या है ये समझो। देखो टाउ क्या है, देखो इसमें कुछ चीजें हैं, लिख लो इसको, टाउ लैम्डा। टाउ क्या है, टाउ है, टाउ को बोलते हैं रिलैक्सेशन टाइम, रिलैक्सेशन टाइम। ठीक है, लैम्डा को बोलते हैं फ्री पाथ, फ्री पाथ। देखो रिलैक्सेशन टाइम और फ्री पाथ होता क्या, रिलैक्सेशन टाइम में मान लो, देखो ये इलेक्ट्रॉन है, ये इलेक्ट्रॉन है, इसके आसपास बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स पड़े थे, पड़े थे ना बहुत पास पास, तो जब ये इधर जाने लगा तो इस इलेक्ट्रॉन से टकराया, है ना, कोलिजन करी इसने इस इलेक्ट्रॉन से। तो जब इसने इस इलेक्ट्रॉन से कोलिजन करी, ठीक है, तो कितना टाइम लगा, टाइम बिटवीन सक्सेसिव कोलिजन्स, यार कोलिजन करने में इसको कितना टाइम लगा, एक सेकंड, दो सेकंड, एक मिली सेकंड, जो भी है, सही है। अब यहां से यहां तक गया ये, यहां से यहां तक गया कोलिजन करने, ये जो डिस्टेंस ट्रेवल किया है इसने बहुत कम होगा मुझे पता है, बट डिस्टेंस तो होगा, इसको बोल लेंगे free path. Distance travelled, distance travelled between two collisions, दो कोलिजन्स के बीच में जो डिस्टेंस ट्रेवल किया वो होगा, क्या होगा, फ्री पाथ। ये जो टाउ एवरेज है, ये टाउ एवरेज है सबने जितने जितने टाइम में कोलिजन करी, जैसे इसने कोलिजन करी, इसने करी, इसने करी, तो सारे इलेक्ट्रॉन्स की एवरेज रिलैक्सेशन टाइम निकाल लेंगे और उसका एवरेज निकाल देंगे।
जैसे एक ने करी टाउ वन, दूसरे ने करी टाउ टू टाइम, तीसरे में टाउ थ्री टाइम, तो टाउ एन तक चलेगा, तो tau one plus tau two plus tau three divide till tau n divided by n, वो टाउ एवरेज आएगा, है ना। एवरेज तो निकालनी आती है ना, वो टाउ एवरेज रखनी है यहाँ पर, वो टाउ रखनी है। ये टाउ एवरेज लिख लो, टाउ लिख लो, ये याद रखना कि यहाँ एवरेज रखो, इसलिए मैंने एवरेज लिखा है। पक्का समझ रहे हो? प्रूव करें इसको, प्रूव करें, चलो सर प्रूव करते हैं, प्रूव कर लेते हैं। लो जी, ये जो Drift Velocity होती है ना, ये जो Drift Velocity होती है, इसको ऐसा समझो, Drift Velocity क्या होती है, is the average velocity, average velocity of all electrons. सारे इलेक्ट्रॉन्स की जो एवरेज वेलोसिटी होगी एन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स की, उसको Drift Velocity भी बोलते हैं। मतलब देखो, मान लो मैं सारे वेलोसिटी की एवरेज निकालता हूँ, यू एवरेज क्या होगी, U one plus U two plus U three till U N, N number of electrons होंगे डिवाइडेड बाय एन। यही एवरेज वेलोसिटी होगी, यही Drift Velocity होगी, यही क्या होगी, Drift Velocity. ऐसा भी बोल सकता हूँ। समझ में आई बात? नहीं समझ में आई तो समझो, समझो, समझो। कैसे समझोगे? मान लो, मान लो, मान लो कि, मान लो एक, एक इलेक्ट्रॉन है, एक इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, ये इसके साथ टकराने में एक और इलेक्ट्रॉन पड़ा, इसका बड़े सारे पड़े हैं, ये यहाँ से यहाँ टकराया, मान लो इसकी इनिशियल स्पीड है you one, यहाँ से गया इसके साथ टकराया, तो इसने लिया tau one time, relaxation time इसका टाउ वन है, और इसने यहाँ से यहाँ डिस्टेंस कवर किया लैम्डा वन। समझ भाई, इसकी इनिशियल थी स्पीड इतनी, तो किसी दूसरे के साथ टकराने में, कोलिजन करने में इसको टाउ वन टाइम लगा, और इसने lambda one free path cover किया, डिस्टेंस कवर किया टकराने में। तो इसको टकराने के बाद इसकी वेलोसिटी हो जाएगी we one, इसको टकराने के बाद इसकी वेलोसिटी हो जाएगी we one, पक्का। वेलोसिटी चेंज हुई है, मैं बोलता हूं इसके पास एक्सेलरेशन है ए। इतनी बात समझ में आई? इतनी बात समझ में आई? आई पक्का? इसको रब कर देते हैं अगर इतनी बात समझ में आई। मान लो एक इलेक्ट्रॉन जिसने टकराने में टाउ वन टाइम लिया और लैम्डा वन डिस्टेंस कवर किया, वेलोसिटी you one से we one हो गई, चेंज हुआ वेलोसिटी में तो एक्सेलरेशन ए है इसके पास। ऐसे ही बड़े सारे इलेक्ट्रॉन होंगे यार, ऐसे ही दुनिया भर के इलेक्ट्रॉन होंगे। You to से we to जाएगा, टाइम टाउ टू और इसका डिस्टेंस लैम्डा वन, ऐसे ही हो, होता रहेगा, पक्का होता रहेगा ना, ये नहीं होता रहेगा? सही है, पक्का ना, ठीक है। तो मैं बोल सकता हूँ, तो मैं बोल सकता हूँ कि you to से we to, ऐसे बड़े सारे होंगे, समझ लो you to से we to होगी स्पीड, ये इसने टाउ टू टाइम लिया, लैम्डा टू डिस्टेंस किया, you three से we three होगी, lambda three distance, tau three time, चलता रहेगा ऐसे, चलता रहेगा ना। अच्छा अच्छा अच्छा, एक और बात, ये, ये एवरेज वेलोसिटी फाइनल वाली है, वी वी करो यहाँ पर, यू मत करो, ठीक है जी, पक्का।
तो क्या होगा अगर मैं देखूं यहां से रिलेशन लगाऊं, देखो एक्सेलरेशन तो सबकी कांस्टेंट है, यू से we one, इनकी एक्सेलरेशन तो बराबर होगी। मैं बोलता हूं एक्स कांस्टेंट थी एक्सेलरेशन, वो कांस्टेंट वेलोसिटी से चल रहे थे तो एक्सेलरेशन तो नहीं थी, तो सब में ही नहीं थी, है ना। तो एक्सेलरेशन तो सबके लिए बराबर होगी, कांस्टेंट एक्सेलरेशन होगी, तो मैं इक्वेशन ऑफ मोशन से लगा सकता हूं। मैं इक्वेशन ऑफ मोशन लगाता हूं v is equal to U plus A T, सही है। अब v क्या है यहाँ पर, we one, you क्या है u one, plus a क्या है ये, और टाइम कितना है लैम्डा वन, टाइम कितना सॉरी टाउ वन, सही है। ऐसे ही सबके लिए निकाल लूंगा, v two is equal to U two plus A tau two, v three is equal to U three plus A tau three, सही है। समझ में आ रहा है कि नहीं समझ में आ रहा? पक्का? इन सारी की सारी वैल्यूज को यहां पुट कर दूंगा, इन सारी की सारी वैल्यूज को v1 की वैल्यू ये यहां पर, u2 की यहां पर, v3 की यहां पर पुट करूंगा, करके देखो u1 plus A tau one plus u2 plus A tau two, ऐसे चलता रहेगा, u n plus A tau n divided by n, divided by n। इसमें से कांस्टेंट लूंगा u1 plus u2 plus u3 till u n, है ना, अलग हो गया। आगे क्या हुआ, plus a constant tau one plus tau two plus tau three till tau n divided by n. अब इसको डिवाइड करूंगा एन से, इसके साथ भी इसके साथ भी, ये बन जाएगा यू एवरेज, ये बन जाएगा यू एवरेज, ये बन जाएगा ए इंटू टाउ एवरेज, ये क्या बनेगा टाउ एवरेज, सही है, समझ में आया। अब आपको याद होगा कि जो एवरेज वेलोसिटी हमने बात करी थी, जो एवरेज वेलोसिटी होती है इनिशियल वाली, वो जीरो होती है, हमने बात करी थी। अरे जीरो थी तभी तो current नहीं आ रहा था, तभी तो किसी कंडक्टर को हाथ लगाकर हमें पड़े पड़े में current नहीं लगता था, याद है ना, लिखा था ये। तो यानी कि ये तो जीरो हो जाएगी, ये तो हो जाएगी zero plus A into tau average, यानी कि यानी कि कहाँ पे लिखूं, यहाँ भी कहाँ पे लिखूं, कहाँ पे लिखूं, इसको रब कर दें, इसको रब कर देते हैं लो। यानी कि क्या हुआ, ये क्या है वी एवरेज, और वी एवरेज ही होती है वेलोसिटी, Drift Velocity. तो Drift Velocity कितनी, ए इंटू टाउ एवरेज। हमने ए निकाला था अभी, क्या निकाला था, minus of E E by M, याद है, यहां पुट करो minus of E E by M into tau average. ये क्या आई Drift Velocity, ये क्या आई drift velocity, minus of E E by M into tau average. पक्का समझ में आया? चले आगे, ठीक है जी। अगला कंसेप्ट है mobility. Mobility mobility क्या होती है? Mobility क्या होती है कि कोई चीज कितनी मोबाइल है, कितनी मूव कर सकती है, सही है, इसको लिखा रहने देते हैं। Mobility क्या होती है कि कितनी मोबाइल मो, मैं मूव कर सकता हूँ, वो मेरी mobility है। अगर मैं मूव कर सकता हूँ तो मेरी mobility ज़्यादा, अगर मैं रिजिड हूँ, मैं नहीं मूव कर पा रहा तो मेरी mobility कम।
तो ऐसे ही इलेक्ट्रॉन्स की mobility की क्या बात करेंगे, इलेक्ट्रॉन्स की जो mobility होगी उसको कैसे डिफाइन करेंगे। इलेक्ट्रॉन्स की mobility बात करते हैं, इलेक्ट्रॉन्स की mobility कैसे डिफाइन करते हैं, mobility को डिफाइन, अच्छा वो करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं ये म्यू से, म्यू, म्यू से रिप्रेजेंट करते हैं। ये बोलते हैं इट इज, लिख लो, it is defined as the क्या, कौन, mobility, as the ratio of, as the ratio of किसकी mobility है ये, it is mobility of electrons की बात कर रहा हूं, जो इलेक्ट्रॉन्स है उसकी mobility की बात हो रही है यहां पर। डेफिनेशन तो mobility की है बट बात हो रही है इलेक्ट्रॉन्स की mobility की, ठीक है। It is defined as the ratio of, ratio of magnitude of, magnitude of drift velocity to the strength of, to the strength of electric field applied across the metallic conductor, across the conductor. यार कितनी उसकी Drift Velocity का मैग्नीट्यूड डिवाइडेड बाय उस पर कितनी इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करी गई है, इन दोनों पे तो उस इलेक्ट्रॉन्स की मूवमेंट डिपेंड करेगी, कितनी mobility है इतनी कम ज़्यादा होगी, वेलोसिटी जितनी ज़्यादा उतनी mobility ज़्यादा, जितनी इलेक्ट्रिक फील्ड ज़्यादा उतनी mobility ज़्यादा कम, जैसे भी होगा, है ना। कैसे लिखेंगे mobility को, mu is equal to drift velocity upon electric field. Drift velocity क्या थी, E E upon M into tau average divided by E, यानी कि इसके साथ ही ई आ जाएगा। लो सही है, ई से ई कट जाएगा तो कितना आया, E tau average by M, E tau average by M. अगला टॉपिक है जी, अगला टॉपिक है relation between drift velocity and current. Current और Drift Velocity के बीच में क्या रिलेशन है, relation between current and drift velocity. चल लिख ही लो, इसको बोलते हैं I is equal to V D E into N into A. ये है रिलेशन, इसको प्रूव करेंगे। आई क्या है, current, V D velocity, कौन सी Drift Velocity, ई चार्ज है, एन क्या है number of electrons per unit volume, A क्या है एरिया। इसको कैसा प्रूव करोगे, इसको प्रूव करने के लिए समझो, हम लेंगे एक कंडक्टर, हम लेंगे कंडक्टर, वही वाला कंडक्टर ले लेते हैं जो हमने पहले रखा था, लो समझने के लिए। ये कंडक्टर है एक, ये कंडक्टर है, मैं इसमें दो पॉइंट्स लेता हूँ, ये ए और ये बी, मान लो स्मॉल क्रॉस सेक्शन एरिया लिया मैंने, मैंने क्या किया, स्मॉल क्रॉस सेक्शन एरिया लिया। मैंने बोला कि जो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन थे, जितने भी नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पर थे, एन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स थे यहाँ पर, तो यहाँ से बी पॉइंट पे ए क्रॉस सेक्शन एरिया, इसका एरिया है ए, एरिया ए है, इसका एरिया ए है, इतने एन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स यहाँ से बी में गए तो उन्होंने डी टी टाइम लिया, बहुत छोटे टाइम में ये इलेक्ट्रॉन्स यहाँ से यहाँ मूव कर गए। सही है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं ना, सही है, ठीक है, ओके। अच्छा ये एन क्या है, एन क्या है, एन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स नहीं है पूरे में, एन है, एन को बोलते हैं हम, एन को बोलते हैं number of electrons per unit volume. Per unit volume में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं उसकी बात हो रही है, number of electrons in per unit volume, कि इस यूनिट वॉल्यूम में कितने इलेक्ट्रॉन है। ये तो एरिया है मैं मान रहा हूं, अगर इसकी थिकनेस भी ले लूंगा तो यूनिट वॉल्यूम हो जाएगा, सही है। तो इस यूनिट वॉल्यूम में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं उसकी वो है N, number of electrons per unit volume. Total number of electrons नहीं है, मैं दोबारा बोल रहा हूँ, number of electrons per unit volume है। अब एक बात समझो कि dt टाइम में यहां से यहां इलेक्ट्रॉन गए, यहां से यहां इलेक्ट्रॉन गए, तो चार्ज dq पैदा हुआ होगा, तो चार्ज भी तो होगा, इनके बीच में चार्ज होगा dq। dq charge किसके इक्वल होगा, dq charge किसके इक्वल होगा, समझो चार्ज क्या होता है, dt टाइम पीरियड के लिए यहां से यहां इलेक्ट्रॉन गए, ठीक है, तो उसके लिए चार्ज हुआ dq। तो चार्ज क्या होता है, चार्ज d dq क्या होता है, Q होता है n into E, n into E, sorry n into E, n into E, E कौन सा, ये इलेक्ट्रॉन्स वाला, यानी कि एक इलेक्ट्रॉन के पास कितना चार्ज है, फिर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं, सही है, n into E, number of electrons n, एक इलेक्ट्रॉन के पास चार्ज होता है पता ना, n into one point six seven into ten raise to power nine nineteen coulomb, है ना। एक इलेक्ट्रॉन के पास चार्ज तो यही होता है ना, याद होगा। ये एन क्या है, ये एन नंबर नहीं है, मैं दोबारा बोल रहा हूँ, ये n number of electrons per unit volume है। क्या है, पर यूनिट वॉल्यूम, पक्का। अब मान लो कि जो ये इलेक्ट्रॉन्स कंडक्टर में जा रहे हैं, मान के लो होगा ही, ये जो इलेक्ट्रॉन्स कंडक्टर में जा रहे हैं इनकी वेलोसिटी क्या होगी, अरे इनकी वेलोसिटी होगी वीडी, Drift Velocity होगी ना इनके पास, कांस्टेंट वेलोसिटी से जा रहे होंगे। हमें लग रहा है एक्सेलरेशन होगी बट नहीं होती, हमने अभी अभी पढ़ा है। तो ये कांस्टेंट वेलोसिटी से जा रहे होंगे, इन ये वीडी वेलोसिटी से जाते जाते इन्होंने dt टाइम में यहाँ से यहाँ पहुंचे, तो इन्होंने कितना डिस्टेंस कवर कवर किया, इन्होंने कितना डिस्टेंस कवर किया, इन्होंने कितना डिस्टेंस कवर किया, जो इनकी वेलोसिटी जो इतना टाइम लिया, इन्होंने डिस्टेंस कवर किया V D into D T, Speed is equal to distance upon time, distance is equal to speed into time, समझ रहे हो? वी डी इसकी स्पीड या वेलोसिटी और डी टी टाइम। तो इन्होंने यहाँ से यहाँ पहुँचने में डिस्टेंस इतना कवर किया होगा वी डी इंटू डी टी। इस बात में कोई दिक्कत? पक्का। अगर मैं बोलूँ इसका एरिया ए है, अगर मैं बोलूँ इसका एरिया ए है, इस क्रॉस सेक्शन का मैंने पहले ही बोला था, तो ये वॉल्यूम कितना हुआ, ये वाला वॉल्यूम, ये वाला वॉल्यूम कितना हुआ, इस वॉल्यूम को बोल सकता हूँ area into distance, area into distance, यही तो वॉल्यूम होता है। ये कितना है, V D into D T into area, समझ में आया? वॉल्यूम कितना हुआ इसका, V D drift velocity, D T इतना टाइम लिया और इसका एरिया ए। पक्का पक्का ना? अब मैं जो ये चार्ज निकालना चाहता हूं, मैं इस वॉल्यूम का निकालना चाहता हूं, इस वाले वॉल्यूम का, इस वाले वॉल्यूम में कितने पर यूनिट वॉल्यूम इलेक्ट्रॉन्स हैं, देखो कितने, इस वॉल्यूम में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो इस वॉल्यूम में कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे, देखो वन वॉल्यूम में एन होंगे, तो टू वॉल्यूम में टू एन होंगे, थ्री वॉल्यूम में थ्री एन, पर यूनिट वॉल्यूम में यही तो होंगे। तो इस वाले वॉल्यूम में इतने एन, इस वाले वॉल्यूम में इतने एन, जितना इसका वॉल्यूम, कितना वॉल्यूम ये रहा। तो मैं क्या करूंगा यहाँ से, मैं डी क्यू कैसे करूंगा, D Q is equal to N into E. N क्या हुआ, इस वाले वॉल्यूम का एन निकाल रहा हूँ, इस वाले वॉल्यूम का, तो वी इंटू एन ले लूंगा। यार इस वॉल्यूम के लिए निकालना, पूरे के लिए निकालना तो पूरे का एन रखता। अभी तो मैं इस वॉल्यूम में देख रहा हूँ, एक यूनिट वॉल्यूम में एन होते हैं, तो इस वॉल्यूम में कितने हुए, V into N into electrons. समझ में आया? पक्का? इसको रब कर दूँ, इसकी जरूरत नहीं है। समझ में आ रहा ना? तो वी की वैल्यू रख दो यार यहाँ से, कहाँ रही वी की, ये रही। वॉल्यूम इंटू एन कितनी हुई, V D into D T into A into N into E. पक्का सही है, V D into D T into A into N into T, सही है। देखो इधर से डी टी इधर जा सकता है, इधर लिख दूंगा मैं D Q by D T is equal to V D E N A. D Q by D T क्या होता है, current होता है सर, ये लो V D E N A, where V is the, V D is the drift velocity, I is current, E is charge on electron, N is number of electrons per unit volume, per unit volume, not total, total electrons नहीं है, पर यूनिट वॉल्यूम में कितने इलेक्ट्रॉन। ए है एरिया, उसका क्रॉस सेक्शनल एरिया, जो भी आपने कंडक्टर या रॉड ली है उसका एरिया, क्रॉस सेक्शनल एरिया, समझ रहे हो, परपेंडिकुलर वाला एरिया, ये वाला। ओके, तो ये current है I is equal to V D E N A, ये काम आएगा न्यूमेरिकल सॉल्व करने में पक्का।
ठीक है, इसको नोट कर लें, ठीक है जी, इसको पढ़ें, बिल्कुल बेसिक सा कंसेप्ट है, जिसको नहीं समझ में आया वीडियो दोबारा देखें, ठीक। कोई डाउट है तो मुझे मेल करें या कमेंट करें, ठीक। तो पढ़ते रहिए, मिलते हैं अगले टॉपिक के साथ जिसमें हम पढ़ेंगे रेजिस्टेंस वगैरह के छोटे छोटे टॉपिक्स ना, और डिटेल में बात करेंगे, ठीक। तो तब तक पढ़ते रहिए, खुश रहिए, एंजॉय करिए। All the very best, bye bye.